Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मेरे किचन में बनने जा रहा है मिक्स दाल के कटलेट या पकौड़े। बारिश का सीज़न चल रहा है और डिफरेंट डिफरेंट तरह के पकौड़े ना हो ऐसा हो नहीं सकता है। तो मैं अपने इस चैनल पे बहुत तरह के पकौड़े डाले भी हैं और लेकर भी आ रही हूँ, तो बिल्कुल मेरे इस चैनल पे आप सब बने रहें। तो आइए शुरू करते हैं इसको। तो आप सब देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ दाल को भिगो के रख लिया है। तो ये पहला दाल आप देख सकते हैं मसूर दाल, जो कि चार बड़े चम्मच, इसको अच्छे से धो के फुलो लिया था मैंने। इसी के साथ मैं चना दाल भी ली हूँ, ये इसकी क्वांटिटी है दो बड़े चम्मच, इसको भी भिगो के रख लिया है मैंने। और इसी के साथ मैं यहाँ पे ले रही हूँ उड़द दाल, जो कि मेज़रमेंट में तीन बड़े चम्मच है, इसको भी मैंने भिगो लिया था। इसी के साथ ये मूंग दाल है, इसकी मेज़रमेंट है तीन बड़े चम्मच। इन सबको अच्छे से धो के मैंने भिगो लिया है। अच्छे से जब ये फूल जाए इसके बाद इन सबको एक मिक्सर पॉट में सारे दाल को ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इसको डाल के इसका जो टेक्सचर होगा बिल्कुल दरदरा होगा, ठीक है। इसको महीन बिल्कुल नहीं पीसना है, पल्स मोड में चला चला के एक इसका कोर्स में इसका टेक्सचर रखेंगे। ये देखिए एकदम दरदरा है, महीन बिल्कुल नहीं पीसेंगे, नहीं तो इसको जो हम कटलेट या पकौड़े बना रहे हैं इसका वो मज़ा नहीं आएगा। तो जैसे कि बताया ये मिक्स दाल है, चार प्रकार के दाल है जो कि न्यूट्रिशंस प्रोटीन से भरपूर है और ये बहुत ही हेल्दी भी है। तो ये खाने में भी उतना ही टेस्टी और डिलीशियस लगता है। तो ये ज़रूर बनाएंगे और बच्चे बहुत ही स्वाद लेके खाते हैं तो बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। एक तरह से इनको दाल भी बहुत सारी खाने को मिल जाएंगी। इसी के साथ इसमें दो बड़े चम्मच सूजी डालूंगी मैं। सूजी डालने के बाद दो बड़े उबले हुए आलू को मैंने अच्छे से छील लिया है और इनको भी अच्छे से मैं मैश करके इसमें डाल दूंगी। इसी के साथ गरम मसाला एक टीस्पून के करीब। After that I will add chaat masala one teaspoon. इसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी रेड चिली पाउडर एक या दो टीस्पून, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग तीखा जैसा खाना पसंद करें वैसा लीजिए। इसी के साथ हरी मिर्च जितना तीखा चाहिए आपको उस हिसाब से ही डालें और हरी मिर्च तीन बड़े चम्मच अच्छे से और स्वाद अनुसार नमक डालें। नमक मिर्च ये ऐसी चीज़ें होती कि अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आप लीजिए। इन सबको डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और एक अच्छा सा बैटर बना के तैयार करेंगे। ये देखिए साइज़ शेप आप अपने चॉइस के हिसाब से रखिए। ये देखिए बन रहा है, मतलब बैटर हमारा परफेक्ट है। अब कढ़ाई पे तेल को अच्छा गरम करेंगे और इस तरह से साइज़ तो मैंने अपने हिसाब से मीडियम साइज़ ही रखा है और शेप आप अपने हिसाब से रखें, मैंने ऐसा कोई शेप नहीं रखा है, जस्ट ऐसे ही मैंने डाल डाल लिए हैं। तेल यहाँ पे जो है अच्छा गर्म होना चाहिए, बट फ्लेम जो है मीडियम टू लो होना चाहिए। बहुत हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये क्या होगा, ऊपर से जल जाएगा और अंदर तक कुक नहीं होगा, तो इसलिए मीडियम टू लो फ्लेम ही रखिएगा। और फ्रेंड्स, अभी तक आप सबने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया ना, तो प्लीज़ फटाफट जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में जो बेल का आइकन होता है ना उसको भी प्रेस करें, जिससे कि जो आगे की जो मेरी रेसिपीज़ आएंगी ना उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी, तो सबसे पहले आप उसे देख सकते हैं। और ये देखिए, थोड़े देर बाद ना डालने के बाद उसको बिल्कुल हिलाएंगे नहीं, थोड़ी देर बाद आप खुद ही देखेंगे वो अपने आप थोड़ा सा ब्राउन होगा और ये ऊपर फ्लोट करने लगेगा। बस इसको फ्लिप कर देंगे और फ्लिप करके पंद्रह मिनट में ही अच्छे से क्रिस्प पकौड़ा या कटलेट बनकर तैयार हो जाता है। बस इसको थोड़ी देर और इसको फ्लिप करते हुए पूरा अच्छे से क्रिस्प होने तक इसको कर लेंगे। तो ये जो रेसिपी है ये सभी को बहुत ही पसंद आता है। फटाफट अगर जब घर में कोई गेस्ट आए या ऐसे भी आप इसको बना के खिलाएंगे ना, कोई बिलीव ही नहीं करेगा कि ये इतना हेल्दी और इतना टेस्टी और डिलीशियस ये मिक्स दाल के पकौड़े बनकर तैयार हो जाते हैं। तो बस इसको हम प्लेट्स में लगा लेते हैं। चटनी ऑलरेडी मैंने अपने पहले की वीडियोस में डाल रखी है, मैंने दो तीन प्रकार की, उन सब की लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी मेरी कैसी लगी प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं आप सबको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस तो प्लीज़ फटाफट जाएं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने बताया आपको बाजू में बेल का आइकन है उसको भी प्रेस करें और प्लीज़ मैं अपना प्यार मेरे चैनल को ज़रूर दें और प्लीज़ अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.